आटम्स बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं ये इतने छोटे होते हैं कि हम इन्हें नंगी आँखों से नहीं देख सकते इन्हें सिर्फ पावफुल माइक्रोस्कोप्स के जरीए देखा जा सकता है इस युनिवर्स में जो कुछ भी है वो आटम्स से बना है इसमें आप, हम और वो हर डिवाइस शामिल है जिसे आप देख रही है बास्तों में अकेले आपकी बॉडी में 7 billion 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 एटम्स हैं जो 7 into 10 to the power 27 एटम्स के बराबर है आखिर ये एटम्स होता क्या है इस वीडियो में हम जानेंगे कि आटम्स किन चीज़ों से बने होते हैं इसके साथ-साथ हम उनके मास, साइज और इनके भीतर एलेक्ट्रोंस के अरेंजमेंट को भी जानेंगे आटम्स जरूर छोटे पार्टिकल्स होते हैं लेकिन ये भी दूसरे छोटे-छोटे पार्टिकल से बने होते हैं, जिने हम सब-atomic particles कहते हैं. Atoms के ठीक बीच में nucleus होता है, जिसमें protons और neutrons present होते हैं. Protons पे positive charge होता है, जिबकि neutrons पे कोई charge नहीं होता, यानि overall nucleus positively charged होता है. जिस तरह हमारे solar system के सभी planets sun का चक्कर लगाते हैं, ठीक उसी तरह electrons भी nucleus का चक्कर लगाते हैं. Electrons पे negative charge होता है, electrons पे negative और nucleus पे positive charge होने के कारण, ये दोनों एक दूसरे से electrostatically bound होते हैं. ये sun और solar system के different planets के बीच लगने वाले gravitational pull जैसा है, तो ये atom का general structure था. आईए अब हम इसके mass और size को discuss करते हैं. protons और neutrons का mass सेम होता है, लेकिन electrons इतने चोटे होते हैं कि इनका weight, protons और neutrons के comparison में negligible होता है. Electrons, protons से लगबग 2000 गुना हलके होते हैं, जिसके कारण electrons का mass भी nucleus पे concentrated रहता है. आईए अब atom के size को discuss करते हैं. किसी atom की radius उसके size को describe करती है, किसी atom की radius इसके center से outermost shell की distance होती है. atom की typical radius 10 to the power minus 10 meter होती है. atom का ज़ादतर mass उसके nucleus में होता है, लेकिन size में nucleus atom से बहुत छोटा होता है. nucleus का size बहुत कम होने से electrons इसके चारों और दूर दूर तर चक्कर लगाते रहते हैं. अगर atom को sports arena मान लिया जाए, तो nucleus इसके बीच में रखे गए मतर के दाने जैसा होगा. आई अब हम electrons को थोड़ा ज़्यादा detail में समझते हैं. negatively charged electrons, nucleus के चारों और fixed orbits या shells में चक्कर लगाते हैं. different atoms में number of shells भी different होती हैं. प्रतेक shell की energy fix होती है, यानि electron को किसी shell में revolve करने के लिए, electron के energy उस shell के energy के बरावर होनी चाहिए. nucleus के पांस की shell की energy सबसे कम और outermost shell की energy सबसे ज़ादा होती है. दूसरे शब्दों में कहें तो electrons, nucleus के चारों और ठीक उसी तरह चक्कर लगाते हैं, जिस तरह solar system के सभी planets, sun के चारों और. हलांकि electrons fixed energy levels में और nucleus में fixed distances पे revolve करते हैं. हम periodic table के different elements के structural differences को इस वीडियो में देखेंगे. तो इस वीडियो में हमने atomic structure देखा. atoms में positively charged nucleus होता है, जो positively charged protons और neutral neutrons से बना होता है. negatively charged electrons, nucleus के चारों और fixed orbits में revolve करते हैं. atom का जादतर mass उसकी nucleus में concentrated होता है, और atom की typical radius 10 to the power minus 10 meter होती है. अगर आप जानना चाहते हैं कि हमने atom के existence और structure का पता कैसे लगाया, तो इसके लिए ये वीडियो देखें.